मेरा नाम समृत्य सिंग है मैं कक्षा चार बह में पढ़ती हूं हर साल 28 फरवरी को नैशनल साइंस डे यानि की राष्ट विज्ञान दीवस मनाया जाता है राष्ट विज्ञान दीवस के उपलक्ष में मैं आई हूं एक प्यारी सी कविता लेकर आदी मानव सा बनकर रह जात दीवस मनाय यह संसार विज्ञान से मिली हमको एक नई पहचान समुत्र से उठाकर अंतरेक्ष ले आया इह घ्यान विज्ञान से मिली हमको एक नई पहचान एक समय ऐसा भी था जब चारों ओनध्यरा था तीपक को जलाकर लोगों ने वो कठे समय गुजारा था फिर धॉमस अलवा एडिशन ने बल्ब का आविशकार किया रोशनी की चमकीली चादर पूरी धर्ती को उड़ा दिया अंधेरे से धका हुआ था यह संसार विज्यान से मिली हमको यह नहीं पहचान जब अपने दूर हो जाते थे मिलने को ना जापाते थे पत्र भेजकर लोगों तक मन की बाते पहुचाते थे फिर ग्राहम बेल ने टेलीफोन का आविशकार किया दूर दराज से लोगों का अपना में खड़ा किया पत्रों के इंतजार में निकल जाते थे कई त्योहार विज्ञान से मिली हमें एक नई पहचान देश में क्या विपदाई हैं कब क्या समस्याई हैं किसके साथ कब क्या हुआ पता नहीं चल पाता था फिर गुल्य लमू मारकोनी ने किया रेडियो का आविशकार दूर दूर से लेकर आया सुख दुख का सामाचार आकाशवारी बना भारतियों की जान विज्ञान से मिली हमें एक नई पहचान लोग बहुत लाचार थे सामान उठा नहीं पाते थे कंधों पर रखकर बोजा मीलों पार कर आते थे फिर पहिये का आविशकार हुआ पहिये से बनने लगी